समीक्षा_अधिकारी बनने से पहले आपको यह जानना जरूरी होगा कि अभी तक पेपर में प्रश्न कहां कहां से पूछे गए हैं। आज इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे पिछले 10 साल के समीक्षा_अधिकारी के जितने भी पेपर हुए हैं उन पेपरों में जो प्रश्न पूछे गए हैं, किस किस विषय से किस किस साल कितने कितने प्रश्न पूछे गए हैं। ये जरूरी नहीं है कि हर बार प्रश्नों के अंक समान हो या हर बार प्रश्न जितने पूछे गए उतने ही इस बार भी पूछे जाए, लेकिन एक आइडिया आपको मिल जाएगा अब आपको कहां कहां से किन किन चीजों पर फोकस करना है, क्या क्या चीजें आपको पढ़नी है, क्या क्या चीजें आपको स्किप करनी है। इस सेशन में आज हम देखेंगे कि समीक्षा_अधिकारी की प्री के जीएस में जो प्रीलिम्स परीक्षा होती है, प्रारंभिक परीक्षा होती है, उसके जीएस में कहां कहां से किस किस साल कितने कितने प्रश्न किस किस टॉपिक से पूछे गए हैं। फिर उसकी मुख्य परीक्षा जो होती है, पिछले 10 सालों के जीएस की जो मुख्य परीक्षा होती है वो भी एमसीक्यू होती है, उसमें भी कहां कहां से कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। इस प्रश्न पूछने की ये गारंटी नहीं कि इस साल भी इतने ही प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन हाँ ये जरूर गारंटी है आपको एक रफली आइडिया मिल जाएगा अब आपको किस तरह से पढ़ना है, किस टॉपिक पे ज्यादा मेहनत करनी है, किस टॉपिक से कम मेहनत करनी पड़ेगी, कौन सा आपका जो फेवरेट टॉपिक है जहां से खूब झोला भर भर के सवाल आए हैं। इसमें जीएस के सभी विषयों की विषयवार एक तरह से हम ये कह सकते हैं समीक्षा_अधिकारी की एक कुंडली है जो 2010 से लेकर 2021 तक अभी तक जितने भी पेपर हुए हैं सभी पेपर का पूरा analysis है। किस किस विषय से कितने कितने प्रश्न पूछे गए हैं, विषयवार विश्लेषण क्या है, सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा अगर आप समीक्षा_अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और महत्वपूर्ण है। अगर आप चाहते हैं कि आप समीक्षा_अधिकारी बने और अपने दायित्वों का निर्वहन करें तो आपके पास यह जानना जरूरी होगा कि कौन से टॉपिक आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। आइए हम इस पर एक नजर डालते हैं और यह इसकी जो पीडीएफ होगी यह आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। मेरे द्वारा सभी क्लासेज आपको निःशुल्क देश हित में राष्ट्रहित में मिलती रहती है, उसी सीरीज में ये भी है। तो हाँ, ऊपर आप देख पाएंगे, सामने आपको दिख रहा होगा समीक्षा_अधिकारी ro/aro की प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य अध्ययन के पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का विवरण। माने ro/ARO के जो समीक्षा_अधिकारी सहायक समीक्षाअधिकारी के पेपर हुए हैं, पिछले 10 साल में पूछे गए प्रश्नों का विश्लेषण है, उनका विवरण है, विषयवार किस किस साल कितने कितने प्रश्न पूछे गए। एक बार मैं पहले आपको परिचय करा दूं कैसे ग्राफ बना है। यहाँ पे क्रम संख्या लिखी है, यहाँ पर E-Learning With Durgesh लिखा गया है, यहाँ पे E-Learning With Durgesh है। उसके बाद आप देखेंगे इस विषय में इतिहास, विज्ञान, भारतीय अर्थव्यवस्था, आर्थिक सामाजिक विकास, इसका मतलब इकोनॉमिक्स, फिर जनसंख्या नगरीकरण, भूगोल भारत का विश्व का और आर्थिक भूगोल से भी सवाल खूब झोला भर भर के पूछे जाते हैं और मानव भूगोल भी है, लेकिन यहाँ पे दिया गया है भूगोल भारत और विश्व का। पर्यावरण से भी सवाल खूब बहुतायत आते हैं, ये एक तरह से भूगोल का ही हिस्सा है। और समसामयिकी में भी पर्यावरण का रोल रहता है। समसामयिकी घटनाक्रम, विश्व, भारत, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, गणित, तर्क शक्ति, राज्य आधारित प्रश्न, राज्य माने यूपी से है तो यूपी के प्रश्न राज्यों से प्रश्न आए हैं। कृषि, पशुपालन, डेयरी माने कृषि और पशुपालन एक साथ मिल जाएगा, डेयरी का मतलब ये विविध में चला जाएगा। कंप्यूटर, अब यहां दीजिएगा कंप्यूटर, विज्ञान और विविध, ठीक है। अब यहां पर हम ऊपर देख लेते हैं, ऊपर क्या क्या आपको देखना है। यहां पर अगर हम देखेंगे तो 2021, 2017, 2014, 2013, 2010, 2010 विशेष, 2016, 2016 में दोबारा परीक्षा हुई। यहाँ पर अगर हम देखें तो साल थोड़ा आगे पीछे मिल जाएगा आपको। ये प्रश्नों को analysis करने के लिए साल ऊपर नीचे है, लेकिन आपको हम क्रमवार रूप से बनाएंगे। पहले देखिएगा ये 2010 में, ये 2010 में हुआ है, ये 2010 में फिर विशेष रूप से पेपर हुआ था, ये उसका पूरा पूरा जिक्र है। माने 2010 में दो बार पेपर हुए हैं, देखिए 2010 में दो बार पेपर का analysis करेंगे, 2010 के बाद फिर 2013 में जाएंगे, 2013 के पेपर के बाद 2014 की तरफ बढ़ेंगे, फिर 2014 के बाद 2016 में हुआ, 2016 के पेपर दोबारा हुआ है, 2016 वाला जो बाद में पेपर वो हो गया, फिर 2017 में हुआ है, फिर 2021 में हुआ है। मतलब अगर 10 वर्षों में कितनी बार पेपर हुआ है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, माने 10 सालों में जो 8 बार समीक्षा अधिकारी के पेपर माने 8 पेपर हुए हैं, उन 8 पेपर का ये पूरा analysis है। आप analysis पूरा देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इस वीडियो को अपने सभी मित्रों को शेयर कर दीजिएगा जो समीक्षा अधिकारी का फॉर्म भरे, जो समीक्षा अधिकारी बनना चाह रहे हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब तक हम ये नहीं जान पाएंगे किन विषयों से कितने प्रश्न आए हैं, इसका विश्लेषण क्या होगा, तब अपनी तैयारी को और आप धार लगाने में कहीं ना कहीं थोड़ी सी चूक रह जाएगी। इसलिए इन चीजों को विशेष ध्यान देना है, बड़ी मेहनत से आपके लिए तैयार हुआ है। अब हम इनको एक एक करके क्रमवार रूप से पढ़ेंगे और इसके पूरे तथ्यों को समझने का प्रयास करेंगे और आपके साथ मिलकर। अगर हम यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले हम इतिहास की बात करते हैं। इतिहास में हम 4 से 5 इतिहास के सेक्शन पढ़ लेंगे। 5 कहेंगे सर इतिहास तुम 3 जानते हैं, इतिहास के 5 टर्म आपको यहाँ पे पढ़ने होते हैं। एक होता है प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और तीसरा होता है आधुनिक भारत का इतिहास। 3 इतिहास हो गए। आधुनिक भारत के इतिहास में ही हम 2 सीरीज निकाल लेते हैं। एक तो आधुनिक भारत के इतिहास हम पढ़ते ही हैं, एक उसमें जो पढ़ते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन कई बार अलग से जिक्र रहता है, कई बार इतिहास में ही हम लोग पढ़ते हैं। उसके साथ साथ हम आर्ट एंड कल्चर माने संस्कृति और सभ्यताओं को भी पढ़ते हैं। अब कहेंगे सर संस्कृति सभ्यता तो प्राचीन इतिहास का हिस्सा है, लेकिन अलग से भी आर्ट एंड कल्चर है, संस्कृति है, सभ्यताएं हैं। उसके बाद संस्कृति के साथ साथ स्थापत्य कला माने प्राचीन इतिहास में, मध्यकालीन और आधुनिक, इन सभी की वास्तुकला और इन सभी को हम संस्कृति सभ्यताओं को भी अलग अलग से रूप से अध्ययन करते हैं। वैसे हम 5 सीरीज में से डिवाइड करके पढ़ेंगे, लेकिन आप जो किताबें पढ़ते हैं उन किताबों में हम प्राय 3 इतिहास का ही जिक्र करते हैं, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। लेकिन इन तीनों किताबों में इन पांचों की जो प्रतिरूप है, पांचों के दर्शन आपको मिलते हैं। लेकिन अगर आप एक पीसीएस के लेवल का ओहदा का पद की तैयारी कर रहे हैं, इनके अलगाव को भी आपको समझना होगा। इनमें भी अलग अलग तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं। इनका विशेष चर्चा करेंगे जब हम प्रश्नों की तरफ बढ़ेंगे और हम इसके analysis के हिसाब से प्रश्नों की सीरीज भी आपके लिए लेकर आएंगे, ताकि आपको प्रत्येक विषय में अभी तक कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं वो भी मैं आपको दिखाकर पढ़ा सकूं। लेकिन उसके लिए आप प्रतिदिन इस वीडियो ro aro की सीरीज में बने रहेंगे, तब हम आपके लिए और बेहतर कर पाएंगे। इसमें सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो इतिहास में, इतिहास में अगर क्रमवार में बात करूं तो यहां पर है 2010, और 2010 विशेष में 20-20 सवाल पूछे गए हैं। कितने सवाल? 20-20 सवाल 2010 में पूछे गए, मतलब इतिहास से 20 सवाल, मतलब 140 प्रश्नों में 20 सवाल एक मायने रखता है। उसके बाद हम अगर बात करें 2013 में तो 16 सवाल पूछे गए हैं, 2014 में अगर हम बात करें तो 20 सवाल पूछे गए हैं, 2019 में सॉरी 2016 में 23 सवाल। अब देखिए यहां पे 14 में 20, 13 में 16 है, लेकिन फिर 2000 में 13, 16 में 23 सवाल पूछे गए हैं। फिर जो पुनः परीक्षा हुई 2016 में उसमें 19 सवाल पूछे गए हैं। और फिर अगर हम बात करें यहाँ पे 2017 में तो यहाँ पर 19 सवाल पूछे गए हैं। और 2021 जो भी इसके पहले हुआ है आरओ उसमें 15 सवाल पूछे गए हैं। अब देखिए 15 के बाद ग्राफ उठा है, देखिए कई बार हम देखते हैं यहाँ 16 पूछे गए, तो अगर एक रेशियो मान के चले तो आप ये देख पाएंगे इसमें पूरा पूरा प्रश्नों में जो इतिहास के सवाल आए हैं औसतन 20 सवाल प्रतिवर्ष पूछे गए हैं। इन 20 सवाल में भी हम आगे दिखाएंगे कि मध्यकालीन भारत के इतिहास में कितने हैं, आधुनिक भारत में कितने हैं और प्राचीन इतिहास में कितने हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से कितने सवाल आए हैं, उनको भी हम कैटेगरी के रूप में बांटकर अभी दर्शाएंगे। लेकिन इस वीडियो के आगे क्रम में हम बताएंगे जब इसके प्रश्नों को सीरीज हल करेंगे। तो मतलब एक बात आपको क्लियर हो गया, अगर पिछले पांच सालों की बात करें तो 2016 में 23 और 19 सवाल आए हैं, 2017 में 19 सवाल आए हैं और 2021 से 15 सवाल। मतलब एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया कि इतिहास से ओवरऑल जो आपके सवाल पूछे जाने हैं वो उनकी जो संख्या है वो आपकी औसत 20 सवाल पूछे जा सकते हैं। ये कम भी हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। देखिए कई बार तो यहाँ पे अधिकतम जो सवाल पूछे गए वो 23 सवाल पूछे गए और जो न्यूनतम पूछे गए हैं वो 16 सवाल पूछे गए हैं। लेकिन 2013 के बाद से लगातार प्रश्नों की संख्या ज्यादा है, लेकिन पिछले साल देखा जाए तो मात्र 15 सवाल ही पूछे गए हैं। इससे यह स्पष्ट है कि 13 के बाद जो 14 में हुआ है इकट्ठा 20 सवाल आ गया। इससे एक अनुमान ये लगाया जा सकता है कि इतिहास से औसत हम 20 सवाल लेकर चलते हैं कि आने वाला जो आपका इस बार का ro/ARO का पेपर होने जा रहा है, समीक्षा अधिकारी का पेपर होने जा रहा है, 20 सवाल औसत 20 से 25 सवाल आपके इतिहास से पूछे जा सकते हैं। अगला है सामान्य विज्ञान। एक काफी ट्रेंडिंग topic रहता है सामान्य विज्ञान में ही हम करंट की सीरीज अगर हम बात करें तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी काफी हद तक इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। तो सामान्य विज्ञान में जो खेल है वो देखते हैं। सामान्य विज्ञान में अगर देखा जाए 2010 में तो 12 सवाल और 8 सवाल पूछे गए हैं, 12 और 8 सवाल 2010 में पूछे गए हैं। और उसके बाद 2013 में 10 सवाल पूछे गए हैं, 14 में 12 सवाल पूछे गए हैं और 2016 में जो पहली बार हुआ था 16 सवाल, बाद में इसमें 9 सवाल हुए हैं। और फिर हम देखते हैं जो हाल में हुआ है 17 में 16 सवाल, फिर 21 में 9 सवाल। तो एक बात देखा जाए तो पूरे सामान्य विज्ञान में सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछा गया है वो 2017 में पूछा गया है 16 सवाल, और जो सबसे कम सवाल पूछा गया है वो 8 सवाल पूछा गया है 2010 में। माने विज्ञान की अगर हम बात करें तो सबसे कम 8 और सबसे अधिक अगर हम बात करें 16 सवाल है।
सोलह प्रश्न पूछे गए हैं। अगर हम औसत की बात चले, सामान्य विज्ञान से जो पूछा जाता है, सामान्य विज्ञान तीन तरह के होता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी। यहाँ से भी सवाल खूब, क्योंकि करंट से भी जुड़ा हुआ topic होता है ये। तो अगर हम विज्ञान की बात करें तो विज्ञान से औसत मान के चलिए कि 10 से 12 सवाल आपको तैयार करने हैं। 12 सवाल पे आपको लेकर चलना है कि 12 सवाल से 13 सवाल आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, 10 से 12 अभी आने वाले परीक्षाओं में, क्योंकि देखिए ग्राफ कभी ऊपर है कभी नीचे है, फिक्स नहीं रहा है। 17 में 16 है, फिर जैसे इक्कीस की पेपर होता है फिर आप तुरंत देखते हैं ग्राफ पहुंच जाता है डाउन होकर 9 पे। तो ये नहीं कहा जा सकता कभी कम और ज्यादा हो सकता है, लेकिन एक अनुमान आपको लग गया कि जिनकी साइंस वीक है उनको लगेगा यार चलो बहुत ज्यादा 10 नंबर का ही लॉस होना, लेकिन दो तीन प्रश्न ऐसे होंगे जो सामान्य प्रश्न होंगे जो सभी कर लेते हैं। लेकिन जो जिनका विषय साइंस है उनके लिए कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है कि यार जो उनका स्ट्रॉन्ग पोजीशन है वही उसमें तो कम आते हैं। अब हम बात करते हैं भारतीय राज्य व्यवस्था का। अब इसको मैं इरेज कर देता हूं। अब भारतीय राज्य व्यवस्था की मैं बात करूं, जिसे भारतीय संविधान के नाम से जानते हैं, भारतीय संविधान में भी कई तरह से सवाल पूछे जाते हैं, भारतीय राज्य व्यवस्था के नाम से भी जानते हैं, उसमें थोड़ा सा मेजर अंतर है, वो हम इसकी जब पढ़ेंगे थियरी कभी तो उस पर मैं इस पर डिस्कस करूंगा। फिलहाल मैं भारतीय राज्य व्यवस्था की बात करूं, ये तीसरा जो topic है, मतलब तीसरा आपका विषय है syllbus में है, इसमें 2010 में 11 और 12 सवाल पूछे गए हैं। उसके बाद अगर 13 की बात की जाए मात्र 5 सवाल पूछे गए हैं, 14 में 8 सवाल पूछे गए हैं, फिर 16 में 5 और 9 सवाल पूछे गए हैं, 17 में 7 सवाल पूछे गए हैं और 2021 में 6 सवाल पूछे गए। अगर सबसे कम की बात की जाए तो मात्र 5 सवाल 2016 में और 5 ही सवाल 2013 में पूछे गए। और सबसे ज्यादा अगर देखा जाए, सबसे ज्यादा सवाल 11 प्रश्न पूछे गए हैं 2010 में। जबकि अगर पीसीएस की बात किया जाए तो पीसीएस की परीक्षा होती है, उसमें भारतीय राज्य व्यवस्था का जो योगदान होता है काफी अच्छा होता है, अच्छा खासा योगदान रहता है अन्य विषयों की अपेक्षा। लेकिन यहाँ पर राज्य व्यवस्था क्या है, थोड़ा सा नीचे आ गया है। अब पिछली बार जो पेपर हुआ उसमें 2021 में उसमें 6 सवाल पूछे गए, तो यहां भी उम्मीद लगाई जा सकती है कि इस बार 8 से 10 सवाल जो होते हैं वो भारतीय राज्य व्यवस्था से सवाल पूछे जा सकते हैं। और भारतीय राज्य व्यवस्था में भी मैं आगे आपको बताऊंगा कि उसमें से भी किस किस topic से सवाल ज्यादा आए हैं। जैसे मैं इन, इन विषयों की, जैसे इतिहास में भी मैं देखूंगा कि इतिहास में भी किन किन topic से सवाल आए हैं, साइंस में भी किन किन topic से सवाल आए हैं अभी तक पिछले ईयरों में, और भारतीय राज्य व्यवस्था से भी किस किस topic से सवाल पूछे गए हैं। इससे आपका ना जो कॉन्सेप्ट है पूरे अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा और टोटल जो सवालों का योग होगा उतने उतने सवाल हम एक एक वीडियो लेक्चर में अध्ययन करेंगे। एक है ये समझ में आ गया आपको ना। चलिए अब हम बात करते हैं आर्थिक सामाजिक विकास, मतलब एक तरह से इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं, ये भारतीय अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था के साथ यूं कह सकते हैं अर्थशास्त्र की बात कर रहे हैं, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था ही नहीं है ये, ये अर्थशास्त्र हम लोग अध्ययन करेंगे। इसमें भी अगर हम देखा जाए तो ये क्योंकि ये करंट से जुड़ा हुआ है इसलिए इसकी संख्या ज्यादा होती है, लेकिन करंट के साथ जोड़कर इसको देखेंगे तब, नहीं तो इसकी संख्या कम रहेगी। आइए देखते हैं, अगर 2010 की बात करें, इसमें 2010 में 5 और 2010 विशेष में 16 सवाल पूछे गए हैं, माने 16 मुझे लगता है कि अच्छा खासा सवाल है। लेकिन उसके बाद हम 13 की बात करें, 13 में 20 सवाल पूछे गए जो सबसे ज्यादा सर्वाधिक है। और 2016 में जो दोनों परीक्षा हुई 11 प्रश्न हुए और 6, सबसे कम 2017 में पूछा गया। और अभी हाल फिलहाल में क्या है, 8 सवाल पूछे गए जो अभी परीक्षा हुई है 2021 में।
तो एक औसत अगर हम आप बात करें कि औसत अगर प्रश्नों की जो संख्या रही है खासकर समीक्षा अधिकारी में, उसमें ओवरऑल जो सवाल हमारे सामने आ रहा है वो उनकी जो प्रश्न संख्या है वो औसत आपको दिखा रहा है कि भैया 10 से 12 सवाल जो है, मतलब 8 से 12 सवाल है वो आपके इकोनॉमिक्स से आ सकते हैं। कई बार ज्यादा भी हो गए और कई बार कम हो गए। तो ये एक अनुमान लगा जा सकता है कि हाँ 8 से 12 सवाल आप भारतीय अर्थव्यवस्था पर फोकस कर सकते हैं। 15 भी हो सकता है, 14 भी हो सकता है और 5 भी हो सकता है। तो एक आइडिया आपको मिल गया कि एक जो दायरा है वो इकोनॉमिक्स का भी लगभग 8% सवाल पूछे जाए, मैंने 140 सवाल में से 8 से 7% सवाल जो होते हैं वो आपके इकोनॉमिक्स से रहेंगे। अब अगला जो विषय आता है जनसंख्या और नागरिकता, ये एक बढ़िया योगदान करता है। और अभी आप देख रहे हैं बिहार में जातिगत जनगणना होने के बाद से एक करंट का माहौल बन गया, हर जगह जनगणना, जाति जनगणना की मांग की जा रही है और 2021 का जनगणना भी नहीं हुआ कोविड की वजह से, तो इसलिए ये topic काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर मैं 2010 की बात करूं तो 2010 में 13 और 8 सवाल पूछे गए, 13 और 8 सवाल जनगणना से पूछे गए। अब उसके बाद 2013 में 7 ही सवाल पूछे गए, 14 में 5 सवाल पूछे गए, 16 की बात करूं तो 16 में दोबारा जो इसमें 3 ही पूछा गया है और 2016 में मुख्य 12। तो एक बार देखते हैं जो दोबारा हुआ उस बार कम सवाल पूछे गए। देखिए जब 16 की जो दोबारा हुआ है, इधर के शुरुआत के जो चैप्टर्स हैं, शुरुआत के जो यूं कह सकते हैं syllbus है, उसमें कम पूछे गए। एक देखिए थोड़ा सा अगर दिमाग लगाइए यहाँ पे आपको समझ में आएगा। और जो 2010 में दोनों हुए तो लगभग बराबर सवाल पूछे गए। 2010 में देखिए एक लगभग विश्लेषण आपको यहाँ तक मिलेगा, जनसंख्या तक लगभग बराबर सवाल पूछे गए। और अगर 2017 के बाद 21 में दोनों की तुलना की जाए तो यहाँ पे भी लगभग एक समानता आपको देखने को मिल रही है। और हो सकता है इक्कीस में तेईस में जो है सेम रहे या थोड़े बदलाव के साथ रहे। यहाँ पर हमने देखा जो सबसे कम सवाल पूछे गए हैं मात्र 3 सवाल पूछे गए हैं 2016 में जो दोबारा परीक्षा हुई। सबसे ज्यादा सवाल जो पूछे गए हैं वो 13 सवाल पूछे गए हैं 2010 में, और उसके बाद 2017 में 12 सवाल पूछे गए हैं। तो हमने देख लिया कि जो पूरा ये कॉन्सेप्ट है, ये पूरा जो ये आंकड़ा है, ये प्री में दोनों में आपको मैं दिखाऊंगा। अभी मैं प्री की बात कर रहा हूं, इसकी जो पीडीएफ है आप लोग कह रहे हो टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है दुर्गेश सर, बिना स्पेस के। जैसे आप दुर्गेश सर सर्च करेंगे E-Learning With Durgesh आएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, सब कुछ आपको वहां पर मिल जाएगा। ये निःशुल्क क्लास होगा E-Learning With Durgesh के द्वारा, और टेलीग्राम पर जुड़े रहेंगे, सभी क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आगे मैं बात करूं भूगोल, उसके पहले मैं इसको इरेज कर दूंगा ताकि आपको सब चीजें थोड़ा सा अच्छे से समझ में आए। अब हम यहाँ पे देखेंगे और आप भी हमारे साथ ही डिस्कस कर पाएंगे कि भूगोल में भारत और विश्व का है। भूगोल में भी क्या है, भारत और विश्व का। अब इस पे भी हम लोग डिस्कस करेंगे तो कुछ बातें और आपके सामने निकल कर आएंगी। भूगोल में 2010 में अच्छा खासा सवाल पूछा गया है, 21 और 2010 में 14 सवाल, माने 21 और 14 सवाल पूछे गए भारत और विश्व की भूगोल को मिलाकर।
उसके बाद अगर हम बात करें 2013 में सबसे ज्यादा अट्ठावन सवाल पूछे गए, मतलब एक रिकॉर्ड है। मैंने अगर बात किया जाए सभी विषयों का पैटर्न अगर देखा जाए तो भूगोल की अपनी एक अच्छी खासी भूमिका है, मतलब एक बढ़िया दायरा रखता है अपने आप में भूगोल के लिए। और इस भूगोल की सीरीज में जो भी साथ इस वीडियो को देख पा रहे हैं, चाहे फेसबुक पे देख रहे हैं, चाहे यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप कहीं भी से देख रहे हैं, एक बात तो आपको समझना ना चाहिए, समझ में भी आना चाहिए कि भूगोल का दायरा यहाँ पे बढ़िया रहा है। चौदह में बीस सवाल अचानक से कम हो गया है, सत्रह में जाइए ग्यारह सवाल है, सोलह में अट्ठारह और सत्रह है, और फिर यहाँ पर हाल फिलहाल में अठारह सवाल। सबसे कम जो पूछा गया है वो ग्यारह सवाल दो हजार सत्रह में। उसके बाद औसत बीस से पच्चीस का रहा है। माने जो भूगोल और पर्यावरण क्योंकि एक तरह से मिक्स करके पढ़ा जाता है, इस भूगोल का जो आपके सामने दायरा रहने वाला है आने वाले परीक्षाओं में, इसमें तकरीबन आप एक उम्मीद लगा के चलिए कि भैया बीस से पच्चीस सवाल पूछे जाएंगे, क्योंकि भूगोल अब धीरे धीरे जो परीक्षाएं हो रही हैं उनका दायरा बढ़ रहा है। तो इस बात से उम्मीद आप लगा सकते हैं कि भूगोल की भूमिका क्या है। अब एक ईयर वाइज देखेंगे किस ईयर में किस साल किस विषय के ज्यादा सवाल आए, उस पर भी मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन फिलहाल पहले एक विषय बारे में कर लेता हूं, उसके बाद सन वार करेंगे किस साल किस सन में ज्यादा किस टॉपिक से सवाल पूछेंगे। हाँ, नोट्स E-Learning With Durgesh का प्राप्त कर सकते हैं ऑफिस से, आप पीडीएफ में भी उपलब्ध है। फिलहाल ही हो गया भूगोल। भूगोल के बाद जो नंबर आता है वो पर्यावरण का। पर्यावरण में 2010 की अगर मैं बात करूं तो तीन से चार सवाल पूछे गए हैं, 2013 में पांच सवाल पूछा गया है, 2014 में सात सवाल, 16 में दस और सात, और 17 में पांच और 21 में आठ। अगर एक औसत की मैं बात करूं, सबसे कम सवाल जो पूछा गया वो तीन सवाल पूछे गए, और सबसे अधिक सवाल जो पूछा गया है वो दस सवाल पूछा गया 2016। तो पर्यावरण का भी औसत जो पूछे जाने वाला सवाल है वो पांच से छह सवाल है जो औसत पूछे जा रहे हैं, माने पांच छह या पांच से आठ सवाल एक तरह से कह सकते हैं औसत के रूप में पूछे गए। अगर हम और आगे चलें तो कुछ और तथ्य आपके सामने आएंगे। अब हम बात करते हैं करंट की। अब हम किसकी बात करेंगे? करंट अफेयर की। करंट अफेयर में भी सेम कंडीशन है, कभी बारह, कभी चौबीस, कभी इक्कीस, कभी दस, कभी अगर 2010 की बात करो तो अठारह, 2010 में छब्बीस, माने दस में छब्बीस, विशेष में अठारह है, 2016 में नौ और अठारह है, तेरह में दस सवाल पूछे गए हैं, चौदह में इक्कीस सवाल, सत्रह में चौदह सवाल और इक्कीस में बारह, माने इसमें भी पंद्रह से बीस सवाल औसत करंट के पूछे गए। माने करंट के जो सवाल है औसत पंद्रह से बीस सवाल है जो एक रेशियो में हमें देख रहे पूछे गए। सबसे कम जो पूछा गया वो नौ सवाल 2016 में, और सबसे अधिकतम पूछा गया है छब्बीस सवाल 2010 में, और हाल फिलहाल 2021 में बारह सवाल पूछे गए हैं। तो ज्यादातर लोग करंट पर ही फोकस करते हैं। करंट का जुड़ाव इकोनॉमिक्स से भी है, करंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी से भी है, कई ऐसे विषय हैं जिसका जुड़ाव करंट से ही है, जीएस के सब्जेक्ट है।
लेकिन फिर भी आपको जीएस के साथ साथ करंट में भी आपको फोकस रखना होगा, क्योंकि 20% माने 15 से या यूं कह सकते हैं 10 से 15% सवाल जो है वो करंट से पूछेंगे। 10% माने 14 प्रश्न, 15% का मतलब 21 सवाल। तो 10 से 15% जो सवाल है वो करंट से पूछे जाएंगे। अगर जिन करंट अभी जिन्होंने नहीं पढ़ा वो रिवीजन कर लें और बाकी विषयों पर भी उनको फोकस कर, उतना ही करना है। अब गणित की बात करें, बहुत से लोग हैं जो गणित से डरते हैं, गणित और रीजनिंग दोनों मिलाकर 10% ही सवाल लगभग पूछे जाते हैं। 2010 में अगर मैं बात करूं 13 से 17 सवाल पूछे गए हैं। 2013 में अगर मैं बात करूं केवल मात्र 2 सवाल पूछे गए हैं। सोचने वाली बात है, 2013 में मात्र 2 सवाल पूछे गए हैं। और फिर 2016 में, सॉरी 2013 में 2 सवाल है, 2016 में 15 और 2016 में जो दोबारा हुआ है उसमें 14 सवाल पूछे गए। 14 में 16 और 17 में 15 और 2021 में 12 सवाल पूछे गए। सबसे कम सवाल जो है वो 2 सवाल पूछे गए हैं गणित और रीजनिंग से मिलाकर, ये 2013 में। माने जिनको गणित से डर लगता है, जिनको गणित नहीं आता, उनके 2013 का पेपर तो बढ़िया था। अब नेगेटिव मार्किंग भी है, नकारात्मक अंक भी अब है। और 2021 हाल फिलहाल में 21 सवाल पूछे गए। सबसे कम यहाँ 2 है और सबसे ज्यादा की बात किया जाए तो लगभग 16 सवाल है जो 2014 में पूछे गए थे गणित और रीजनिंग से। अगर इसके मैं आगे बात करूं राज्य आधारित प्रश्न, माने यूपी स्पेशल यूं कह सकते हैं, यूपी स्पेशल। यूपी स्पेशल में 2010 में 9-10 सवाल पूछे गए हैं। 2013 में मात्र 3 सवाल यूपी स्पेशल से पूछे गए हैं। 2014 में 11 सवाल, 2016 में 9 और 16। लेकिन हाल फिलहाल में देखेंगे 17 और 21 में, 17 में 17 और 21 में कई सवाल यूपी स्पेशल से पूछा गया है। अब कहेंगे सर 2023 में 23 सवाल पूछे जा सकते हैं, तो यहां भी ये मान के चलिए कि 10 से 15% सवाल यूपी स्पेशल से पूछे जाते हैं। माने 20 से 25% अगर देखें कि करंट और यूपी स्पेशल को मिला दें, सॉरी करंट को और रीजनिंग मैथ को, तो आप देखेंगे कि 20% सवाल दोनों से मिलाकर पूछे गए औसत। दोनों की भूमिका लगभग उतनी ही रही है। अब कहेंगे सर 2013 में तो 3 2 5 प्रश्न दोनों को मिलाकर पूछे गए हैं, तो ये कह रहे हैं ना, ये संभावनाएं हैं, संभावनाएं पे पूरी दुनिया टिकी, उस तरह ये विषय क्षेत्र भी संभावनाओं पर ही टिके। कृषि और पशुपालन की बात की जाए तो 2013 में सवाल ही नहीं पूछे गए थे कृषि और पशुपालन से। 2010 में 2 प्रश्न और विशेष में 6, 2016 में 2 और बाद में 3 सवाल पूछे गए हैं। 14 में 1 सवाल पूछे गए, 17 में 4 और 21 से 5। मानिए समझ 2 से 3 सवाल जो है वो एग्रीकल्चर से पूछे जा सकते हैं। अगर आपने एग्रीकल्चर नहीं पढ़ा, अगर एग्रीकल्चर आपका छूट गया है तो आपको डरने की बात नहीं है, क्योंकि 2 से 3 सवाल ही एक औसत पूछे गए। ठीक है, माने 3 से 4% सवाल ही आए हैं। आगे अगर हम देखें तो यहां पर आपके सामने आ गया कि विज्ञान एवं कंप्यूटर। कहेंगे सर ये तो ऊपर पढ़े थे हम लोग, तो यहाँ पे जो विज्ञान है साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले विज्ञान है और कंप्यूटर के साथ है, ऊपर विज्ञान था नीचे भी था। तो यहाँ पर 2010, तेरह और चौदह में कोई सवाल नहीं पूछे गए हैं। 2010 विशेष में आठ सवाल कंप्यूटर से आ गए हैं, 2016 में तीन सवाल आ गए हैं, 2016 दोबारा में दो सवाल आए हैं और 17 में दो और 21 में दो। तो मैंने विज्ञान की अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात की जाए, कंप्यूटर की बात की जाए तो दो से तीन सवाल ही आए हैं। कई साल तो पूछे नहीं, कई साल दो तीन सवाल पूछे जा सकते हैं। माने कंप्यूटर अगर आपने पढ़ लिया तो ठीक है, वरना एक बार रिविजन मार लीजिएगा, क्योंकि कई बार फुल फॉर्म भी पूछ लेंगे। मैं इस पर भी कराऊंगा कि कंप्यूटर से कितने प्रश्न आए हैं अभी तक समीक्षा अधिकारी में, बेशक उनकी संख्या सात या आठ हो तो, लेकिन मैं इनको भी, इस टॉपिक को भी कराऊंगा प्रत्येक विषय पर। फिर अंत में देखेंगे विविध, इसकी भी ना बोलबाला रहती है, फिर भी कई साल ये भी शून्य रह गया है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे 2010 में विविध से सवाल नहीं आए हैं, 2017 में विविध सवाल नहीं आए, लेकिन हाल फिलहाल में इक्कीस सवाल विविध से पूछे गए हैं 2021 में। नौ प्रश्न आए 2014 में, तेरह में चार सवाल आए हैं, 2010 में चार आए हैं, 16 में आठ आए हैं और 16 दोबारा जो है 16 सवाल आए हैं। माने सबसे कम नील है, सबसे अधिकतम जो है वह सत्रह सवाल अभी पिछले साल पूछा गया है। तो यहां पर हमने देखा कि समीक्षा अधिकारी के जो प्रारंभिक परीक्षा है, जो प्री परीक्षा है, उसमें जीएस का जो टेबल है वो किस तरह से आपके सामने है और किस किस साल कितने सवाल पूछे गए हैं। अगर मैं पूरा अगर एक बार देखूं 140 प्रश्न किस साल ज्यादा पूछे गए हैं, तो मैं अगर 2010 की बात करूं, हाँ वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, कोई सवाल है तो कमेंट करिएगा। और हम आपके लिए समीक्षा अधिकारी की सीरीज भी लेकर आए हैं, क्लास भी लेकर आ रहे हैं, लेकिन आप साथ दीजिएगा तब जब आप हमारा भी साथ देंगे, हम आपके लिए भी क्लासें लेकर आते रहेंगे। तो आप उसके लिए बताइएगा कि इसकी शुरुआत पहले करनी, कौन सा विषय पढ़ना चाहेंगे। वैसे मैं पहले सबकी जो प्रीवियस पेपर है इस सब्जेक्ट के हिसाब से 10 सालों का जो पेपर रहा प्रश्न, उनको मैं सबसे पहले लेकर आ रहा हूं। अगर मैं विषयवार बात करूं 2010 में, 2010 में ये पूरा सीरीज आपके सामने दिख रहा होगा। इसमें सबसे ज्यादा जो सवाल पूछा गया है वो 21 प्रश्न पूछे गए भूगोल से। 21 सवाल भूगोल से पूछे गए। कहां से? भूगोल से। यहाँ पे 21 सवाल पूछे गए हैं। अब सबसे कम नील रहा है कंप्यूटर और विविध नील रहा है, और 20 प्रश्न इतिहास से, 12 प्रश्न जो है आपका सामान्य विज्ञान से, भारतीय राज्य व्यवस्था से 11 है। लेकिन अगर मैं पूरा, क्योंकि आपके पास पीडीएफ मिल जाएगा इसलिए आप भी analysis कर सकते हैं। analysis करने के बाद कई चीजें आपके सामने आ जाएंगी, कई चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी कि अब आपको वास्तव में क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है। एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ लिया तो ठीक है, क्योंकि बिना एनसीईआरटी अगर आप चाहें तो देखिए अब आपके पास समय का परीक्षा की तिथि आ चुकी, मतलब फॉर्म भरना शुरू हो गया, फॉर्म भी भर लीजिएगा और उसमें कोई दिक्कत है तो कमेंट करिएगा, फॉर्म जरूर भरिएगा क्योंकि पोस्ट बढ़ सकते हैं, चार सौ ग्यारह है। तो एक बात तो यहाँ पर क्लियर होना चाहिए आपको कि एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ लिया बेसिक कॉन्सेप्ट तो फिर नोट्स पर काम करिए। अगर आपके पास खुद का नोट्स है तो ठीक है, नहीं तो E-Learning With Durgesh के नोट्स आपको मिल जाएंगे कम समय में बेहतर तैयारी करने के लिए। पहले प्रीवियस पेपर पढ़िए, नोट्स पढ़िए, उसके बाद ज्यादा ज्यादा प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करने के बाद जो जो टॉपिक लगे आपको ये नया या आपने नहीं मिलाना है, नोट्स मिलाना है एनसीईआरटी में, उसे पढ़िए, फोकस करिए कहाँ से इसका मटेरियल मिल पाएगा वो आप पढ़ सकते हैं। लेकिन सबसे पहले नोट्स के लिए यहाँ पे एक नंबर दिया गया है, इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। वैसे मैं वो नंबर यहाँ पे भी लिख दे रहा हूँ, वो नंबर शायद आपके काम आ जाए, कईयों के काम आ जाएगा।
Six three zero six three double four three six seven. इस पर व्हाट्सएप पे कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। अब यह मैं 2017 की इक्कीस की बात करूं, जो भी हाल फिलहाल परीक्षा हुआ है 2017 और इक्कीस में, भारतीय इतिहास से दोनों में यहाँ पंद्रह पूछे गए हैं। टोटल अगर देखा जाए 2021 में तो सबसे ज्यादा जो सवाल पूछा गया है वो इक्कीस सवाल है आपके यूपी स्पेशल से। माने यूपी स्पेशल को इग्नोर नहीं करना, यूपी स्पेशल की पूरी प्लेलिस्ट है, जल्दी आपको मिल जाएगी। तीस वीडियो है तीस दिन में, जब कंप्लीट आप यूपी स्पेशल एक बार में पढ़ लेंगे और फिर उसके बाद यूपी स्पेशल का जो करंट है उस पर भी हम फोकस कर लेंगे। लेकिन एक जो दायरा है आपका वो क्लियर हो जाएगा, हाँ यूपी स्पेशल से सवाल आने वाले हैं। उसके बाद इतिहास से पंद्रह पूछे गए हैं, विज्ञान से नौ, राज्य व्यवस्था से छह, इकोनॉमिक्स से आठ, जनसंख्या नगरीकरण से पांच, भूगोल से अठारह, पर्यावरण से आठ, समसामयिकी से बारह, गणित से भी बारह, गणित रीजनिंग से, एग्रीकल्चर से पांच, साइंस एंड टेक्नोलॉजी कंप्यूटर से दो, विविध से सत्रह। माने विविध को भी पढ़ना, विविध पे भी फोकस पूरा पूरा करना, विविध के बिना आप चाहें तो अधूरा है। इसलिए ये पूरा analysis था, इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, इसकी स्क्रीनशॉट भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप, यहाँ स्क्रीन पर नंबर भी है, देखिए यहाँ पे स्क्रीन पर नंबर है, इस नंबर का उपयोग कर सकते हैं नोट्स के लिए आप लोग घर बैठे। और इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या दुर्गेश सर सर्च करेगा बिना स्पेस के, E-Learning With Durgesh आएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक वीडियो को देख रहे हैं लाइक शेयर करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा। कोई व्यक्तिगत सवाल हो तो E-Learning With Durgesh इंस्टाग्राम पर अपने सवाल पूछ सकते हैं। ये मेरे द्वारा निःशुल्क सीरीज है और मैं आगे भी लाता रहूंगा और आपके लिए आगे भी लेकर आऊंगा। यहाँ तक analysis अगर आपको समझ में आ गया तो ठीक है, वरना अगर आपके मन में इसके कोई सवाल आ रहा है तो कॉमेंट करिएगा। और आप समीक्षा अधिकारी की तैयारी जान लगा करिए और यकीन मानिए अब की बार एक सीट हमारा सपना पूरा होगा। इसके बाद अगले analysis हम इसकी मुख्य परीक्षा जो हुआ है उसकी भी लेकर आएंगे, ताकि प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस भी आप एक साथ पढ़ते चलिए एक ही तरीके से, क्योंकि जो नोट्स आप ले रहे हैं वो दोनों के लिए काम आएगा, प्री और मेंस के लिए दोनों। पूरा जीएस का नोट्स है, करंट को छोड़कर पूरी चीजें आपको मिल जाएंगी एक ही जगह, तो आप उस पर फोकस करिएगा। पीडीएफ फॉर्मेट में उपलब्ध है, ले लीजिएगा। जनपद जौनपुर से क्लासेस चलती हैं और मैं आपके लिए सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। पहले तो प्रीवियस ईयर जो पेपर है पूरे सबके, जैसे इतिहास शुरू है सारे की एक एक दिन में, जैसे पहले इतिहास पढ़ लिया एक दिन, एक दिन विज्ञान, इस तरह से कर करके सारे सब्जेक्ट को मैं खत्म कर दूंगा, ताकि प्रीवियस ईयर पेपर आपका जो analysis के साथ साथ क्लियर हो, ताकि विषयवार आप कंप्लीट कर पाए। और फिर विषयवार हम इसकी थियरी भी लेकर आएंगे, ताकि आप इसके साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ सकें और अपने सिलेक्शन को पूरा कर सकें। अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अपने सभी मित्रों को साझा करिए। कम से कम अपने पांच मित्रों को बता दीजिएगा कि E-Learning With Durgesh पर ro/ARO की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, थियरी की सीरीज। पहले तो इसकी एमसीक्यू करा देंगे, उसके बाद थियरी। और आप प्रैक्टिस सेट पे फोकस करिए। और नोट्स अगर आपने बना तो ठीक है, नहीं बनाया है तो समय नहीं बनाने का, तो आप चाहे तो प्राप्त कर सकते हैं, वरना आप अपने साथी मित्र का भी ले सकते हैं। क्योंकि नोट्स क्या होता है ना, एक निचोड़ होता है किसी चीज का। पूरे topic से पूरी कहानी देखते हैं, पूरी फिल्म देखते हैं, कोई पूछेगा तीन घंटे की फिल्म आप बीस मिनट बता लेते हैं, तो बीस मिनट में क्या उसका analysis पूरा बताते हैं। और जैसे मूवी देखते हैं पूरी सीन याद आ जाती है, जैसे ही नोट्स अपना देखते हैं पूरी सीन आपके दिमाग में छप जाती है। इस प्रकार ro/ARO का नोट्स भी आपके लिए इसी तरह किफायती होगा। फिलहाल आपका कोई फीडबैक है, अगर आपका कोई सुझाव है वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, चाहे फेसबुक पे चाहे यूट्यूब पर, इसे किसी प्लेटफॉर्म में देख रहे हो कि मैं पढ़ाता हूँ जब भी मुझे समय मिलता है, और आप इसे किसी प्लेटफॉर्म पे डाल सकते हैं, खुद के चैनल पे भी डाल सकते हैं, क्योंकि मेरा काम है राष्ट्रहित में देश हित में शिक्षा देना और मैं देने का काम कर रहा हूँ। बाकी आप अपना काम करिएगा। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। अब की बार इसी ठमा उतना आसान है जितना लोग कहते हैं, लेकिन हाँ अगर आपने मेहनत किया तो आपका सपना जरूर साकार होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो को लाइक और शेयर करने के लिए, चाहे फेसबुक पे देख रहे हैं चाहे यूट्यूब पे देख रहे हैं। थैंक यू, जय हिंद।